KyaApJanteHain कि एक आदमी बिना सोए कितने दिनों तक जिंदा रह सकता है? किसने बनाया है सबसे ज्यादा दिनों तक नहीं सोने का वर्ल्ड रिकॉर्ड? डॉक्टर्स के हिसाब से एक इंसान को स्वस्थ रहने के लिए सात से आठ घंटे की नींद लेना बहुत जरूरी है। फिर कैसे कोई ग्यारह दिन और पच्चीस मिनट तक जागा रह सकता है? नमस्कार, मेरा नाम है शांभवी शर्मा। आप जनता जंक्शन का स्पेशल सेगमेंट kya aapJanteHain देख रहे हैं। दो हज़ार उन्नीस में akshay kumar द्वारा लिया गया प्रधानमंत्री NarendraModi का इंटरव्यू सभी लोगों को कई अराजनैतिक कारणों से याद है, जिसमें से एक था जब akshay kumar ने पूछा कि पीएम कितने घंटे सोते हैं, तो पीएम मोदी ने बताया कि वो साढ़े तीन से चार घंटे सोते हैं। कोल्हापुर उत्तर विधानसभा उपचुनाव के लिए कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए महाराष्ट्र भाजपा अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने कहा कि पीएम मोदी रोजाना दो घंटे सोते हैं और बाईस घंटे काम करते हैं। यही नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि मोदी ट्रेनिंग ले रहे हैं चौबीस घंटे जगे रहने की, ताकि उनका एक भी मिनट वेस्ट ना जाए, यानी बर्बाद ना हो। अब इतना कम कैसे सोते हैं पीएम, ये भी विचारणीय है, क्योंकि एक दिन लगातार जागने के बाद एक आदमी पलक झपकाए बिना रहे, ये लगभग असंभव लगता है। दुनिया भर में ऐसे कितनी प्रतियोगिता, इवेंट्स और शोध हुए हैं जहां सबसे ज्यादा जागे रहने का रिकॉर्ड बनाने की लोगों ने पुरजोर कोशिश की है, लेकिन कुछ ही ऐसे लोग या रिसर्च हैं जिन्होंने ऑफिशियली इसे दर्ज कराया है। आज आपको उनसे रूबरू करवाते हैं। उन्नीस सौ चालीस में वर्ल्ड वॉर टू के दौरान रशियन साइंटिस्ट ने नींद को लेके कुल पांच कैदियों के ऊपर एक एक्सपेरिमेंट किया था, जिसमें पांच कैदियों को एक कमरे में तीस दिनों तक बंद कर दिया गया था। उनके सामने ये शर्त रखी गई थी कि तीस दिनों तक जो भी लगातार जगह रह गया उसे रिहा करके उसके देश वापस भेज दिया जाएगा। कमरे में खाने पीने की हर चीज थी, लेकिन सोने के लिए कोई भी व्यवस्था नहीं थी। उन कैदियों को लंबा जगाए रखने के लिए कुछ देर के अंतराल पर कमरे में गैस को भी छोड़ दिया जाता था। शोधकर्ता कैदियों पर नजर रखने के लिए वन वे विजन ग्लास का भी इस्तेमाल करते थे। रिपोर्ट्स के अनुसार तीन दिनों तक सब कुछ नॉर्मल था, लेकिन चौथे दिन से कैदी पागलों जैसा व्यवहार करने लगे। वे जोर जोर से चिल्लाने भी लगे, जिसके कारण कुछ की तो वोकल कॉर्ड भी फट गई। जब दसवां दिन आया तो कमरे से आवाज आनी बंद हो गई, जिसके बाद कमरे को जांचा गया तो पाया गया कि कमरे में खून की धारा बह रही है। दरअसल कैदियों ने पागलपन में एक दूसरे को काटना शुरू कर दिया था, जिसके कारण सब बुरी तरह से जख्मी हो गए थे। और अब उन्हें घर नहीं जाना था, बल्कि एक दूसरे को मारने की प्रवृत्ति उत्पन्न हो गई थी उनके अंदर। इतने बेकाबू हो गए थे वो लोग कि डॉक्टर्स ने उन्हें आठ मॉर्फिन के इंजेक्शन दिए, जिसके दौरान तीन कैदियों की तो मौत भी हो गई। इलाज के बाद दो लोग जो जिंदा बचे थे उन्हें वापस कमरे में ले जाया गया ताकि शोध पूरा हो सके। इस बार तीनों शोधकर्ता उनका संयम रखने के लिए कमरे में दोनों कैदियों के साथ गए थे, लेकिन अब तक कैदी इतने पागल हो गए थे कि वो शोधकर्ताओं के ऊपर भी हमला करने लगे। नतीजन अपने बचाव में रिसर्च टीम ने उन दोनों कैदियों को गोली मार दी।
इस रिसर्च का अंत इतना भयावह हुआ कि रशिया ने ऐसे प्रयोग पर आधिकारिक तौर पर रोक लगा दी। उसके बाद उन्नीस सौ उनसठ में अमेरिकी रेडियो पर्सनालिटी पीटर ट्रिप ने गरीब बच्चों के लिए लगातार जागकर चैरिटी इवेंट में रेडियो पर प्रसारण किया था, जिसमें उन्होंने पूरी कमाई चैरिटी में दे दी थी। पीटर इवेंट के लिए लगातार 201 घंटे यानी कुल मिलाकर 8 दिनों तक जागे रहे थे। शुरुआत में तो पीटर ठीक थे, लेकिन कुछ दिनों के बाद पीटर को हैलुसिनेशन यानी मति भ्रम होने लगा, जैसे कि उनके पैर पर मकड़ी काट रही है या वो ऊंचाई से नीचे गिर रहे हैं। उस वक्त जब भी उन्हें नींद आती थी तो उनकी टीम की लड़कियां उनका मनोरंजन करने के लिए उनके साथ मजाक करती थी, उनके लिए गाना गाया करती थी। जब चैरिटी इवेंट खत्म हुआ तो पीटर लगातार 13 घंटे 24 मिनट तक सोए थे, जिसके बाद उनके करीबी लोगों ने उनके व्यवहार में भी थोड़ा सा बदलाव महसूस किया था। अब बात करते हैं यूएसए के रैंडी गार्डनर की, जिन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था लगातार 11 दिन 25 मिनट तक जागे रहने का। उन्होंने साइंटिस्ट की एक शोध के लिए इस एक्सपेरिमेंट में हिस्सा लिया था। हाई स्कूल में रहते हुए 17 साल के रैंडी को वैज्ञानिकों की तरह ही ये जानना था कि एक इंसान ज्यादा से ज्यादा लगातार कितने दिन तक जागा रह सकता है और उसके बाद उसके शरीर और दिमाग में संभवतः क्या बदलाव हो सकते हैं। रैंडी ने स्वेच्छा से इस रिसर्च में भाग लिया था। उस रिसर्च के दौरान ये पता चला कि अगर आप लंबे समय तक नहीं सोते हैं तो आपकी याददाश्त कमजोर हो जाती है, आप हैलुसिनेट करने लगते हैं और आपको कई अजीब तरीके के ख्याल भी आने लगते हैं। इस रिसर्च को पूरा करके रैंडी ने अपना नाम Guinness book of world record में दर्ज करा लिया और आज तक आधिकारिक तौर पर कोई भी उनके इस रिकॉर्ड को तोड़ नहीं पाया है। 11 दिन 25 मिनट जागे रहने के बाद रैंडी 15 घंटे तक सोए थे, फिर बीच में एक बार वॉशरूम जाने के लिए उठे और वापस 12 घंटे लगातार सोए थे वो। रैंडी ने यह भी जाहिर किया कि उन्हें इस शोध के बाद कई दिनों तक मानसिक तनाव और परेशानी का सामना करना पड़ा। बाद में वो ठीक भी हो गए, लेकिन उन्होंने ये बताया कि कम से कम 6 घंटे की नींद एक दिन में इंसान के बेहतर स्वास्थ्य के लिए बहुत जरूरी है। एक बार बिल्लियों को केमिकल्स देकर उनके ऊपर भी ये शोध किया गया। उसके बाद 15 दिन तक बिल्लियां जागी रही, लेकिन 15वें दिन सभी बिल्लियों की मौत हो गई। इन शोधों के बाद साइंटिस्ट ऐसा कहते हैं कि बिना सोए इंसान के लिए 12 दिन के ऊपर जिंदा रहना बेहद मुश्किल है, लगभग असंभव है। ये थे दुनिया भर के रिकॉर्ड्स लगातार जागे रहने के। आप सबसे लंबा कितने समय तक जाग चुके हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। मिला जुलाकर अच्छी नींद लेना, रोज सोना बहुत जरूरी है। मोदी जी को भी बेहतर काम करने के लिए पूरी नींद लेनी चाहिए। आप लोगों से ये अनुरोध है कि रिकॉर्ड अमेरिका के पास ही रहने दीजिए, वरना जान गंवा देंगे आप लोग। वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करिए, YouTube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए।